नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। मैं हूं आपके साथ मेघा और इस खास पेशकश में आपसे चर्चा होगी पूर्व केंद्रीय मंत्री maneka gandhi के बारे में। सियासत के गलियारों का बड़ा नाम है maneka gandhi, राजनीति के अखाड़े का मजबूत नाम है maneka gandhi. लगभग नौ, आठ या नौ बार की सांसद है maneka gandhi और उनका अनुभव उनकी सबसे बड़ी ताकत है। ये वही अनुभव है जिसके भरोसे, ये वही अनुभव है जिस पर विश्वास करके maneka gandhi कहती हैं कि प्रोटम स्पीकर बनने की जो रेस है मैं सबसे आगे हूं, आठ से नौ बार की सांसद हूं, मजाक थोड़ी है। maneka gandhi का अनुभव उनकी सबसे बड़ी ताकत था, लेकिन ये अनुभव भारतीय जनता पार्टी को नजर नहीं आ रहा। इस अनुभव की वैल्यू दरअसल लगता है बीजेपी के लिए शून्य हो चुकी है और इसीलिए maneka gandhi को पार्टी में अब तक कोई पद नहीं दिया गया है। maneka gandhi को पार्टी से उम्मीदें हैं, लेकिन पार्टी मेनका की उम्मीदों पर विचार करने के लिए तैयार नहीं है। खैर, पार्टी ने मेनका की उम्मीदों से भले ही आंख मूंद रखी हो, लेकिन maneka gandhi चुप रहने वाली नहीं है। maneka gandhi को लेकर सबसे पहले तो राजनीतिक विश्लेषक कहते हैं, क्या कर रही हैं भारतीय जनता पार्टी में, अपने परिवार के पास जाइए, कांग्रेसी खेमे में जाएंगी, पद मिलेगा, सम्मान मिलेगा, जिस चीज की चाहत है वो चाहत पूरी होगी, क्योंकि जब तक भारतीय जनता पार्टी का कमल हाथ में पकड़कर रखेंगी, आपके नाम के पीछे जो गांधी लगा है, ये पार्टी आपको कभी आगे नहीं बढ़ने देगी। राजनीतिक विशेषज्ञ दावा करते हैं कि आज भी भारतीय जनता पार्टी में कई ऐसे नेता मौजूद हैं जो maneka gandhi को आगे बढ़ते हुए देखना ही नहीं चाहते, जो maneka gandhi को लेकर ऐसी राय रखते हैं कि हैं तो गांधी ही, congress परिवार की ही होंगी। maneka gandhi ने भारतीय जनता पार्टी के प्रति अपनी ईमानदारी साबित करने की कोशिश हर दफा की है। प्रियंका की आंधी को बेअसर बताया, rahul gandhi बीस सालों में भी प्रधानमंत्री नहीं बन सकते ये बात कही, अपनी जेठानी सोनिया गांधी पर भ्रष्टाचार का आरोप भी लगाया। बावजूद इसके लगता है भारतीय जनता पार्टी को maneka gandhi पर भरोसा नहीं है और इसलिए maneka gandhi के कुछ बेतुके बयानों की वजह से पार्टी ने उन्हें कोई मंत्री पद ना देकर सजा दे दी है। अब maneka gandhi क्या करेंगी? maneka gandhi ने बीच का रास्ता निकाल लिया है। अब maneka gandhi बीच का रास्ता निकालकर उनका Twitter हैंडल अगर आप देखेंगे तो आपको वो बीच का रास्ता नजर आएगा। वो बीच का रास्ता दरअसल चुप्पी साधना है। maneka gandhi ने अपने Twitter हैंडल पर एक नहीं बल्कि कई ऐसे वीडियोस पोस्ट किए हैं जहां वो जानवरों का ख्याल रखती हुई नजर आ रही हैं और जानवरों को लेकर कितनी ज्यादा वो संजीदा हैं उनके मुद्दों को लेकर, जानवरों पर जिस तरीके के अत्याचार होते हैं, उनको किस तरीके से मारा पीटा जाता है, कैसे जानवरों के प्रति हो रही इस हिंसा के खिलाफ वो हैं, ये आवाज वो उठा रही हैं, कैसे कोई उन्हें घायल अगर सड़क पर मिल जाता है जानवर, उसे अपने घर लेकर आती हैं, उसका इलाज करवाती हैं, उसका ध्यान रखती हैं, फिर उसे अपना पालतू जानवर बना लेती हैं। इस तरह की वीडियोस दो से तीन मिनट की maneka gandhi अपने Twitter हैंडल पर ट्वीट कर रही हैं। हालांकि maneka gandhi जो है इस विभाग को संभाल रहे गिरिराज सिंह से भी मुलाकात कर चुकी हैं, उन्हें बता चुकी हैं कि कैसे इस मंत्रालय को संभालना है। अब maneka gandhi जो हैं वो भारतीय जनता पार्टी के सामने ये साबित करने में लगी हैं कि आप चाहे महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की बात करें, आप चाहे यहाँ पर पशुओं वाले मंत्रालय की बात करें, मैं जो हूं इन दोनों ही मंत्रालय में परिपक्व हूं। maneka gandhi ये साबित करने की कोशिशों में लग गई हैं कि वो दरअसल भारतीय जनता पार्टी में झाल बजाने के लिए नहीं है, उनका अनुभव नए मंत्रियों को उनसे प्रेरणा लेने के लिए मजबूर करेगा। वाकई maneka gandhi ने प्रतिशोध का ये जो तरीका अपनाया है ये बाकी नेताओं को प्रेरणा देगा, क्योंकि अक्सर ऐसा देखा जाता है पद के लोभ में, मंत्रालय के लोभ में जो मंत्री होते हैं वो एक पार्टी को छोड़कर दूसरे में शामिल हो जाते हैं। लेकिन maneka gandhi congress में शामिल होंगी या नहीं वो तो बात की बात है। यहाँ पर जो राजनीतिक विश्लेषकों की राय है कि मेनका जरूर कांग्रेसी होंगी, होंगी या नहीं वो बात की बात है, लेकिन फिलहाल maneka gandhi का ये साइलेंट प्रोटेस्ट करने का तरीका जनता को काफी ज्यादा भा रहा है। बता दें आपको, जनता कहती है कि maneka gandhi समझ नहीं रही है। जनता कहती है कि maneka gandhi को बात समझ में नहीं आ रही है कि बीजेपी उनके साथ अन्याय कर रही है। उस जनता को हम ये कहेंगे कि maneka gandhi सब समझ रही हैं, समझ रही हैं, शायद इसीलिए sultanpur की जमीन पर जाकर कहती हैं कि फैसला जनता करेगी। समझ रही हैं इसलिए sultanpur की जमीन पर जाकर कहती हैं अच्छा तो हम चलते हैं। maneka gandhi की समझ ही है जो उन्हें एक समझदार नेता के, के तरह बगावत करने का तरीका दिखा रही है। maneka gandhi की ये समझदारी ही है जो वो एक समझदार नेता की तरह भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जहर भी नहीं उगल रही और पार्टी के प्रति अपनी नाराजगी भी दिखा रही है। बता दें आपको, पार्टी जी जब जीती, जीत के बाद maneka gandhi ने congress पार्टी पर निशाना जरूर साधा, लेकिन बीजेपी को लेकर अब किसी तरह की कोई बड़ी बात नहीं कह रही हैं। संसद में जब उनसे उनकी जेठानी सोनिया गांधी टकराती हैं, भतीजे rahul gandhi टकराते हैं, तो maneka gandhi उनका अभिवादन करती हैं, बदले में वो भी मेनका का अभिवादन करते हैं। तो ये जो सकारात्मक रिश्ते नजर आए हैं और भारतीय जनता पार्टी के प्रति मेनका का नकारात्मक रवैया नजर आया है, ये बीजेपी के लिए अच्छी बात नहीं है, क्योंकि maneka gandhi अब जिस तरीके से राजनीति कर सकती हैं, इसके आसार हैं, इसके रास्ते हैं, और ये रास्ते बीजेपी के लिए काफी ज्यादा मुश्किल हो सकते हैं, क्योंकि अगर इस मोड़ पर maneka gandhi congress में शामिल होती हैं तो सोई हुई कांग्रेस जाग जाएगी, बिखरी हुई कांग्रेस समेट कर रख देगी maneka gandhi. तो maneka gandhi को बीजेपी के साथ जोड़े रखना भारतीय जनता पार्टी के सामने एक बड़ी चुनौती है। अब ये पार्टी कैसे मेनका को कहीं और जाने से रोकती है, कैसे maneka gandhi को बागी होने से रोकती है, आगे आने वाले वक्त में पता चलेगा। फिलहाल के लिए इस खास पेशकश में इतना ही। इस पूरे मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय है, क्या पूर्व केंद्रीय मंत्री maneka gandhi को करना चाहिए? नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।